बागवान भाइयों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं stem paste के बारे में। stem paste आपको करना क्यों ज़रूरी है, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं जब आप stem paste करते हैं और किस लिए करते हैं, क्यों करते हैं और कब stem paste को अप्लाई करना पड़ता है, क्या समय रहता है इसका अप्लाई करने का और इसमें हम खर्चे किस प्रकार से कम कर सकते हैं, इन सभी चीज़ों पर हम बात करेंगे। दोस्तों अगर आप समझना चाहते हैं, ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। जैसे आप देख पा रहे होंगे कि इस तरह से खाल जो है उधड़ जाती है। इस प्रकार की खाल जब उधड़ जाती है तो कैंकर होने के चांस आपके बहुत बढ़ जाते हैं। अगर आपके तने में ही कैंकर लगेगा दोस्तों तो आपके ऊपर प्लांट नेचुरली सूखना ही है, इसलिए आपको यहाँ पर फोकस करना बहुत ज़रूरी है। जिनके सनी एरियाज है या पाँच से छः घंटे भी धूप अगर आपके बगीचे में, आपके ऑर्चर्ड में लगती है, काफ़ी ज़्यादा धूप अगर आपके लगती है तो इस प्रकार की प्रॉब्लम आपको भी आएगी, आ सकती है अगर आप जो है time to time stem paste का यूज़ नहीं करते हैं। दोस्तों stem paste आपको बाज़ार में आसानी से मिल जाएगा, ये थोड़ा कॉस्टली होता है दोस्तों। आप नीला थोथा और चूना ला करके उसका मिश्रण बना करके उसको खुद उसका मिश्रण बना करके उसको अप्लाई कर सकते हैं। वो इससे आपको लगभग आधे रेट में जो है प्रोवाइड हो जाएगा। ये मेरे लास्ट ईयर का बचा हुआ था कुछ एक बाल्टी, तो मैं इसका ही प्रयोग कर रहा हूँ, इसके माध्यम से ही मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। दोस्तों पहले आपको करना क्या है, आपके पास कोई भी औज़ार हो, किसी भी प्रकार का औज़ार हो, आपको पहले इससे ये इस तरह से खाल साफ करनी होगी। यूँ इस प्रकार से खाल को साफ कीजिएगा पहले अच्छी तरह से। जितने भी आपके डेथ स्किन है आपके प्लांट में वो सारी निकलनी चाहिए दोस्तों। अगर आपके ज़्यादा हो रखा है, यानी कि अगर आपके अंदर इसमें अंदर स्किन तक मेन जो बाहर का छिलका है वो निकल चुका है, तो पहले आपको वहाँ पर जो है आपको ब्लाइटॉक्स का यूज करना होगा। फिर उसके बाद से आप जो है बाहर से आप जो है ये stem paste का लेप लगा सकते हैं। इस प्रकार से करने के बाद दोस्तों फिर हम जो हमारा ये stem paste है इसमें हमने पानी डाला है, बाकी ये बन के तैयार होके आता है इसमें। इस प्रकार से ज़्यादा पतला नहीं बनाना है आपको, इसकी एक परत बन पाए इतना पतला आपको रखना है। और आप झाड़ू, मैं तो लोकल झाड़ू यूज़ करता हूँ दोस्तों, ऐसे दुकान में भी मिल जाते हैं, उसका भी आप प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके अवेलेबल अपना घर का आ, है तो मैं समझता हूँ कि खर्चा आपका इसी तरह से बचता होगा दोस्तों। अगर आप खुद मेहनत करते हैं तो इस प्रकार से बना करके आप stem paste कीजिएगा इस प्रकार से, इस प्रकार से। अब यहाँ पर खर्चे बचाने की एक और बात आती है दोस्तों कि जिस साइड आपके सनी पोर्शन है उसी साइड भी आप इसको कर सकते हैं, दूसरी साइड आप इसको रहने भी दे सकते हैं। जैसे धूप इस साइड को ही लगती है तो इस साइड को ही करूँगा मैं, और इस साइड को जो है धूप नहीं लगती है कभी, तो इसमें आप देख पा रहे होंगे कि इसमें दिक्कत भी कोई नहीं है। तो यहाँ पर आपको करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, आपको उतने में आ, इसको अप्लाई करना है जितने में आपके इस खाल में धूप लग रही है। तो उम्मीद करता हूँ आप कर सकते हैं पूरे में भी, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप कर सकते हैं, अफोर्ड कर पाते हैं, इतना खर्चा आप कर पाते हैं तो आप पूरे में लगा सकते हैं। लेकिन मैं नहीं समझता कि ऐसे फालतू का खर्चा क्यों करना है, इसलिए जो सनी साइड एरिया है उसी साइड आप कीजिएगा। इस प्रकार से आपको करना है दोस्तों। और अब मैं आपको बताता हूँ stem paste को अप्लाई करने का सही टाइम क्या है। देखिए दोस्तों, आफ्टर हार्वेस्टिंग कईयों के पहले भी पत्तियाँ झड़ सकती है, कईयों के आफ्टर हार्वेस्ट जिस प्रकार से इस बारी बारिशों का अटैक रहा, फंगस का अटैक रहा, तो मैक्सिमम सिक्सटी परसेंट बागवानों के जो पत्ते हैं वो जल्दी झड़ गए थे। तो जब पत्ते झड़ते हैं दोस्तों, वही टाइम है जब आपको stem paste stem paste apply करना होता है। क्यों करना होता है? क्योंकि जब पत्ते झड़ जाते हैं तो धूप जो है वो डायरेक्ट आपके तने में पड़ती है। आ, क्योंकि जब पत्तियाँ होती है तो छाँव में तना रहता है दोस्तों, लेकिन जैसे ही पत्तियाँ झड़ती है वैसे ही आपके जो है तने पर धूप पड़ती है, जिससे सनबर्न हो जाता है और धीरे धीरे खाल जल के आपके कैंकर होने की शिकायत रहती है। तो इसलिए stem paste पत्ते झड़ने के तुरंत बाद और जब तक पत्ते नहीं आते हैं तब तक आपके प्लांट में सनी साइड एरिया में प्रॉपर तरीके से stem paste होना चाहिए दोस्तों, ताकि इस प्रकार की दिक्कत ना आए। उसी में आप stem paste ना करें जिसमें आपकी इस प्रकार की प्रॉब्लम आई हो। भले ही आपके खाल जो है अभी स्वस्थ है तब भी आपको सनी साइड इसको अप्लाई करना है, क्योंकि क्यूरेशन बहुत ज़रूरी होती है दोस्तों। डिजीज़ आने से पहले ही अगर आप उसके लिए क्योर है तो आने की मैं समझता हूँ कि बहुत कम चांसेस है। और दोस्तों आप यहाँ पर अगर आपके पास दोनों चीज़ें अप्लाई नहीं, अवेलेबल नहीं है, आप अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, गौमूत्र और चिकनी मिट्टी और गाय का गोबर, इसका घोल बना के भी आप इसका लेप भी कर सकते हैं। लेकिन गाय कौन सी चाहिए दोस्तों? दोस्तों देसी गाय, जर्सी गाय नहीं। आप समझ गए होंगे उम्मीद करता हूँ। अगर आपको समझ नहीं आया होगा तो कमेंट के माध्यम से भी आप मुझे बता सकते हैं। stem paste आपको बहुत ज़रूरी है दोस्तों, ये कैंकर जैसी बीमारियों से आपको क्योर करता है और बहुत अच्छा इसको रिज़ल्ट आपको होता है। यहाँ पर आपको ध्यान देने योग्य बातें हैं, अगर आपका तना ही डिजीज़ ग्रस्त हो जाएगा तो आपके ऊपर प्लांट नेचुरल सूखना ही है। तो जहाँ जहाँ आपके धूप लगती है वहाँ वहाँ stem paste का होना बहुत ज़रूरी है, करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अगर चैनल पर नए हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा, जिससे कि नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप उस वीडियो को देख पाए। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी दोस्तों। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।